Hello दोस्तों, जब भी आप आपके लैपटॉप को ऑन करते हो तो यहाँ स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से boot device not found, please install an operating system on your hard disk, hard disk three F zero का एरर शो अप करता है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। हेलो दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों जब भी आपके लैपटॉप की स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से एरर शो अप होती है तो दोस्तों इसके लिए most important first of all आपको चेक करना है कि आपके लैपटॉप में इंस्टॉल जो भी हार्ड डिस्क या एस एस डी वहाँ प्रॉपरली वर्क कर रही है या नहीं, और then जो हार्ड डिस्क या एस एस डी इंस्टॉल है उसमें जो इंस्टॉल विंडोज़ है वहाँ प्रॉपरली वर्क कर रहा है या नहीं। जैसा कि दोस्तों यह लैपटॉप एच पी का है तो इसके बूट मेनू के लिए आपको एफ नाइन बटन फंक्शन की एफ नाइन बटन प्रेस करें, आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस होगा, जहां पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहां पर boot device manager swap नहीं हो रहा है। सो दोस्तों इसके लिए एफ टेन बटन प्रेस करें या ई एस सी बैक करें, then again laptop को रिस्टार्ट करें और फंक्शन की एफ टेन बटन प्रेस करें। Then दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके से बायस सेटअप का इंटरफेस शो अप होगा, जिसमें दोस्तों आपको most important first of all main menu, securities, advance, जिसमें हमें थर्ड वाले एडवांस या आपके लैपटॉप में B double O T boot वाला ऑप्शन शो अप हो रहा हो तो उस पर जाए, उस पर इंटर करें, जहां पर दोस्तों आपको boot option and secure boot configuration, जैसा कि यहाँ पर शो हो रहा है, सिक्योर बूट कॉन्फ़िगरेशन पर इंटर करें। यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं configure legacy support and secure boot, legacy support disable and secure boot disable. दोस्तों यहाँ सेटिंग जो भी विंडोज़ की बूट सेटिंग है वहाँ डिसेबल होने की वजह से आपके लैपटॉप की स्क्रीन पर वहाँ एरर शो अप हो रही है, जिस पर इंटर करें। Then दोस्तों legacy support enable and secure boot disable पर इंटर करें।
Then check करें कि जो आपने चेंज करी है सेटिंग वहाँ प्रॉपरली सेव हुई है या नहीं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर legacy support enable and secure boot disable show हो रहा है। Then function की इस सेटिंग को सेव करने के लिए F ten button again press करें। आपके सामने एग्जिटिंग सेव चेंज जिस पर यस वाले ऑप्शन पर जाए, then enter कर दे, आपका लैपटॉप ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट होगा और दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों मोस्टली यहाँ कॉमन प्रॉब्लम hp laptop की सीरीज में शो ऑफ होती है, जो कि बायोस सेटिंग के डिसेबल होने की वजह से की वजह से शो ऑफ होती हैं। सो दोस्तों आप बायस की सेटिंग चेंज करके आपके लैपटॉप में जो प्रॉब्लम शो ऑफ हो रही है वहां सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों इसी तरह आसान एंड यूनिक ट्रिक सीखने के लिए हमारे साथ बने रहें। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर एंड यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.